असलाम अलेकूम दिस इस असुद एफसी मैट पार्ट वान चिप्टर नमबर 10 ट्रेग्नोमेट्रिक्स आइडेंटिटीज और लेक्चर नमबर 21 में आज हम रिवीव एक्सरसाइज का पहला क्वेस्टिन दिसक्स करेंगे और पहला क्वेस्टिन हमारे पास अब्जिक्ट्ट प्राइम कास 9 डिगरी 10 फ्राइम माइनस 10 50 डिगरी 50 फ्राइम साइन 9 डिगरी 10 फ्राइम इसको आप लोगों किस तरह कल्कुलेट करोगे इसके लिए आप लोगों ने यह वाला फर्मूला याद रखना है कास अलफा प्लस बीटर कास अलपा प्लस बीटर जो एक्वल है का is alpha cos beta minus sign alpha sign beta ठीक है जिसके लिए ये फॉर्मला याद रखना है ठीक है और दूसरी बात यह है के सिक्सटी फ्राइम जो होता है सिक्सटी फ्राइम ये वन की वन डिगरी की एकुल होगा सिक्स्टी फ्राइम वर्ली ते एक लोगता है यहां पर देखो अगर मैं से करेंगा मतलब मैं यहाँ पर लिए दोंगा खास्ति डिँरी फिप्टि फ्राइम और बीटा की जहा दोंगा नाइन डिगरी टैन प्राइम अ तो यह क्या बचते भी डिगरी प्लासन ऩी से तिप्टी नंडीटी बचते विट्टी फ्राइम प्लस 10 फ्राइम से क्या बन जाएगा काज आप 60 डिगरी आ जाएगा और राइट साइड में अगर आप विल्ड उस पूट करोगे तो यह वाला साइड बन जाएगा काज 50 डिगरी 50 फ्राइम काज 9 डिगरी 10 फ्राइम माइनस साइन 50 डिगरी 50 फ्राइम माइनस साइन 9 डिगर करोगे तो इसकी एडिशन से आ जाएगा का सिक्स्टी डिग्री और का सिक्स्टी डिग्री इक्वल है वान बाई टू का तो इसमें हमारे पास जो कोरेक्ट आप्शन है वो आप्शन भी है इस तरह में आगे भी प्राप्लिप्स को सॉल करता हूँ स्क्वेर सेवंटी तो यहां हमें भी वन हैंगए तैंजर्टेंट 15 डिग्रीस इबर में डूम नासओं रूट 3 और मैं फाइन्ड करूंगा को टैंजन स्क्वेर सेवंटी फाइव डिग्री में लिखसकता हूँ और टैंजन 75 डिग्री ओह लिखसक्वेर । फेर इस टिजन सेवंटी degree whole square को co tangent 75 degree whole square को मैं लिख सकता हूँ co tangent 90 degree minus 15 degree whole square अगर इस 90 minus 15 से वा पिस के आएगा 75 degree आएगा अगर मैं इसको expand करूंगा अगर मैं इसकी expansion करूंगा तो इसकी expansion से हमारे पास आ जाएगा tangent 15 degree इसकी expansion से हमारे पास क्या जाएगा؟ तेंजिन 15 degree जाएगा तीके और इसके लिए आप लोग यह वला formula याद रख सकते है और यह भी याद रख सकते है कि को-tengen 90 degree zero की एकुλ होगा को-tengen 90 degree हमारे पास zero की एकुल होगा तो इसकी जगा मैं लेख सकता हूँ tangent 15 degree whole square और tangent 15 degree की बिलू हमारे पास है 2 minus under root 3 whole square तो अगर इसकी मैं expansion करूंगा तो ये बन जाएगा 2 square plus under root 3 square minus 2 into 2 under root 3 तो इसकी जाएगा 4 plus 3 minus 4 under root 3 तो ये जाएगा 7 minus 4 under root 3 ठीक है तो इसमें हमारे पास ये option C ही correct है तो देख लो if tangent alpha plus beta is equal to 1 over 2 tangent alpha की value 1 over 3 है तो फिर tangent beta क्या होगा tangent beta क्या होगी तो we know that tangent tangent alpha plus beta equal है tangent alpha plus tangent beta 1 minus tangent alpha tangent beta ठीक है तो tangent alpha plus beta की value हमें गेवन है वो है 1 over 3 एस tangent alpha plus beta की जाएगा मैंने वाद 1 over 3 लिख दिया यहां भी सोरी ये इसकी value 1 over 2 है tangent alpha की value 1 over 3 है plus tangent beta divided by 1 minus 1 over 3 tangent beta इसको right इसका cross multiplication आप लोग कर सकते हैं मतलब 1 minus tangent 1 over 3 tangent beta और ये तो इसके साथ multiplied करो two one over 3 लस टेंजन बीटा तो ये क्या हो जाएगा one minus one over 3 tangent beta two by three plus two tangent beta टीक है तो ये यहां देखो one minus two by three इसको left side पे shift करो ये इस side पे आ जाएगा तो ये बन जाएगा two tangent beta plus one over three tangent beta तो इसके LCM लो इसके LCM आ जाएगा three one over three इससे आ जाएगा यहां से tangent beta कामल लोगे tangent beta जब कामल लोगे तो इससे आ जाएगा two plus one over three तो इससे आ जाएगा one over three tangent beta to seven by three आ जाएगा इससे तो ये three इसके three के साथ cancel हुआ और ये seven यहां multiplication में है तो division में चला जाएगा तो tangent beta बन जाएगा one over seven तो इसमें कौन सा option correct है option B इसमें correct है तो इस formula की मदद से हम इसकी simplification कर सकते हैं अब question four को देख लो sign theta cos 90 degree minus theta plus cos theta sin 90 degree minus theta से क्या आएगा इसको हम expand करेंगे sign alpha plus beta से जो equal है sign alpha cos beta plus cos alpha sin beta तो यहां पे consider करो के alpha हमारे पास है theta alpha की वीलू टीटा है और beta की वीलू है 90 degree minus theta beta की वीलू क्या है 90 degree minus theta तो अगर मैं इसको यहां पर पूट करूंगा sign theta plus 90 degree minus theta तो यहां पर देखो theta theta के साथ cancel हो जाएगा sign 90 degree आएगा तो sign 90 degree हमारे पास equal है one तो आप लोग इसी formula की मदद से इसकी expansion कर सकते हैं अब मैं object number number five discuss करूंगा इस expressions की हम किस तरह simplification करते हैं सीकन टीटा प्लस टेंजन टीटा one minus sign theta is equal to what ठीक है तो सीकन टीटा प्लस टेंजन टीटा और one minus sign theta तो सीकन टीटा की जगा क्या लिख दो one और साइन टीटा और टेंजन टीटा की जगा लिख दो साइन टीटा डिवाड़ बाइ पास टीटा और इसके साथ आ जाएगा one minus sign theta जिसके सीम कास टीटा हो जाएगा उपर आ जाएगा one plus sign theta और इसके साथ यहां पे है one minus sign theta तो यह one plus sign theta और one minus sign theta जब मौटिप्लेड हो जाएगा तो बन जाएगा one minus sign square theta divided by cos theta और one minus sign square theta equal है कास स्क्वेर डीटा का reward by cos theta तो इससे आजाएगा cos theta तो इसमें हमारे पास option डी करेक्ट है part seven को देख लो a point is an quadrant three मतलब points हमारे पास third quadrant में है first second and third quarter points हमारे पास third quadrant में है and third quadrant में x भी negative होता है और y भी नेगटिया होती है x की विर्खी तो सोच्की विल्युन हमें given minus four by five मतलब x हमें given है वो है minus 4 by 5 तो फिर इसी quadrant में y की भी लुकिया होगी लेकिन y वीडियो स्पाइंट करने के लिए शर्त ये है कि यहां हमें given है unit circle क्या given है unit circle unit circle वो circle होता है जिस circle का radius 1 की equal होता है उसको कहते है unit circle और unit circle का जो formula है वो है x square plus y square is equal to 1 यह unit circle की equation है तो इसी unit circle की मदद से हम y को भी find करेंगे x हमें given है तो यहां आप लोग x की value support करो तो यह बन जाएगा minus 4 by 5 whole square plus y square is equal to 1 तो इस से जाएगा 16 by 25 plus y square is equal to 1 तो यह जाएगा y square is equal to 1 minus 16 by 25 इसका LCM लो तो यह बन जाएगा y square is equal to 25 minus 16 reward by 25 तो y square बन जाएगा 9 by 25 तो y आजाएगा plus minus 3 by 5 लेकिन मुझे y की value minus लेनी है मुझे third quadrant में एक्स भी नेगेटियो होता है और वाई भी नेगेटियो होता है तो option b is correct unit circle की identities को formulas को satisfied करता है यह नहीं हो सकता sign a plus cause a नहीं हो सकता क्योंकि sign square a plus cause square a से one आ सकता है यह नहीं हो सकता इस तरह sign minus a is not equal to sign a यह भी नहीं हो सकता tangent a हमारे पास equal है sign a divided by cause a तो यहाँ पे यह मतलब लिख चुके है cause a divided by sign a तो यह भी नहीं हो सकता यह भी नहीं हो सकता है यह भी नहीं हो सकती हमारे पास मतलब यह first condition हो सकता है double angle formula में हमने पड़ा था sign two theta जो equal है two sign theta cos theta तो अगर इस two को मैं shift करूंगा left side पे तो यह हो जाएगा one over two sign two a तो यह बन जाएगा sign a cause a मतलब आप लोग सकते हैं तो इसमें यह trigonometrics identities हो सकती है बाकि यह b c d is option is not होग है